हेलो फ्रेंड्स, संडे की सुबह है और आज शाम के स्नैक्स के लिए हमने डिसाइड किया है cheese burst pizza with topping and without topping. So welcome on kitchen expert page. Let's start for topping.
और अभी
यहाँ पे मैंने एक टमाटर, दो अनियन और एक छोटा Capsicum लिया है और सबको चकोर चकोर काट लिया है।
थोड़ा सा प्याज है और
अब इसको थोड़े से तेल में हम सौटे करेंगे बिल्कुल टू टू थ्री मिनट्स के लिए।
मैं थोड़े से
ज़्यादा हमें ओवर कुक नहीं करना है।
सौटे में इसलिए पहले ये
सो इट्स डन. अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब पिज़्ज़ा बेस बनाने से पहले हमें white cheese sauce और पिज़्ज़ा सॉस दोनों तैयार रखना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप होममेड बनाना चाहे तो बना सकते हैं। तो फिर पिज़्ज़ा बेस बनाते हैं। अब यहाँ पे डो के लिए हमने curd और water दोनों को मिक्स करके वन कप रखा है। इसमें curd जो है वो हाफ से थोड़ा ज़्यादा है और बाकी water है। इसको मैंने अपने हैंड बीटर से बीट कर लिया है और इसको एक मिक्सचर बना लिया है। अब इसमें हम इसमें salt डालेंगे। Salt हमारा बिल्कुल salt यहाँ पे हम वन फोर्थ टीस्पून है, ये टीस्पून ही लेंगे। और उसके बाद ये powder sugar है, ये हम हाफ नहीं, ये फुल लेंगे, फुल स्पून ले लेंगे हम। अब फुल स्पून लेंगे। और अब ये fruit salt है, fruit salt just like हमारा इनो है, मैं इनो को ही fruit salt बोल देती हूँ। अभी fruit salt मैं सब्स्टिट्यूट के रूप में ईस्ट के और बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा के लिए यूज़ करती हूँ। आप यहाँ पे बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा भी यूज़ कर सकते हैं। ये तेल है, तेल भी मुझे नीडिंग में हेल्प करेगा और जब मैं इसको बहुत ही थोड़ा-थोड़ा डाल के मुझे इसको नीड करना है, एकदम से ज़्यादा नहीं डाल देना है। अब यहाँ पे refined flour को मुझे यूज़ करना है। Refined flour मुझे वन प्लस थ्री फोर्थ यानी इतना मुझे चाहिए, बट अभी जब मैं इसे नीड करूँगी तो मैं one cup one and half cup use करूँगी और थोड़ा मैं बचा के रखूँगी, जैसे मुझे नीडिंग में लगेगा तो उस समय ये मुझे हेल्प करेगा नीड करने के लिए। तो फिर इस डो को बनाने के लिए हम इस मिक्सचर को यूज़ करते हैं। So let's start for making dough. अभी मैंने यहाँ पे अच्छे से refined flour को बहुत ही अच्छे से नीट कर लिया है। आप देख रहे हैं ये काफ़ी स्टिकी सा लग रहा है, बट मुझे यही स्टिकी जैसा ही आ, ये चाहिए डो। अभी थोड़ा थोड़ा देखिए आटा मिला मिला के मैं इसको बनाऊंगी और ये काफ़ी स्टिकी है तो मुझे हाथों में थोड़ा तेल भी लगाना पड़ेगा, तो इसलिए फिर मैं तेल लगाते हुए और इसको बहुत ही अच्छे से मैं मिलाती रहूँगी। ये लगभग सेवन टू टेन मिनट्स तक मुझे मिलाना है, तभी ये, क्योंकि स्टिकी डो मुझे बनाना है तो इसे मुझे थोड़ा नीट करना पड़ेगा। पर जितना ये प्लेन सरफेस पे अच्छे से आता है तो मैं चॉपिंग बोर्ड हटा दूँगी और इसे प्लेन सरफेस पे ले लूँगी। और प्लेन सरफेस पे इसे मिलाते हुए five to seven minutes, ten minutes तक मैं लेके जाऊँगी और इसको अच्छे से मैं आ, मिला लूँगी। अब इसे मैं छोटे-छोटे पीसेस में कट कर दूँगी ताकि मैं इसकी रोटियाँ बना सकूँ पिज़्ज़ा डो के। अभी यहाँ पे देखिए ये जैसे लगभग सब बराबर ही है, बट ज़्यादा मैं प्रेफर करूँगी एक रोटी बड़ी और एक छोटी होनी चाहिए, तो एक लोई मेरी बड़ी होगी और एक छोटी होगी। अभी देखिए मैं रोलिंग पिन के थ्रू एक रोटी बना ले रही हूँ। यहाँ पे ये रोटी थोड़ी बड़ी है और इसके अलावा मुझे एक छोटी रोटी भी बनानी है, वो भी है। आ, इसको ज़्यादा बड़ा करना है थोड़ा मुझे, पर ज़्यादा पतला और मोटा नहीं करना, बीच बीच मीडियम रखना है। आपको मैं दिखाती हूँ ये कैसा है बिल्कुल। ये आ, ये देखिए, ये ज़्यादा मोटा भी नहीं है और ज़्यादा पतला भी नहीं, जस्ट लाइक अ रोटी की तरह है ये। अब इसके बीच में मैं चीज़ स्प्रेड लगाऊंगी जो कि मैंने घर में ही बनाया था। मेरा होममेड चीज़ से ही मैंने चीज़ स्प्रेड बनाया है, तो ये बिल्कुल प्रोटीन से भरा हुआ है, तो बच्चों के लिए काफ़ी अच्छा है। बाहर का नहीं होने के कारण ये काफ़ी प्योर है, तो अगर आप ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं बना के। तो अभी मैं इसको अच्छे से स्प्रेड कर दूंगी और फिर इसके ऊपर मुझे दूसरी रोटी रख देनी है। ये अच्छे से हो गया है। आप, ये आपकी इच्छा के अनुसार है, आप कितना चीज़ लगाना चाहते हैं आप उतना लगा सकते हैं। ये ऊपर से दूसरी रोटी है जिसको मैं डबल कर रही हूँ और बहुत ही अच्छे से इसके एजेस को मैं टक कर दे रही हूँ। अच्छे से मैं टक कर रही हूँ ताकि ये चीज़ स्प्रेड बाहर ना आ पाए।
ये यहाँ पे पिज़्ज़ा बेस को अगर आप चाहें तो थोड़ा फोल्ड भी कर सकते हैं। मैंने अभी यहाँ पे पिज़्ज़ा बेस को तवे पे पका लिया है। इस तवे को पकाने के लिए मैंने पहले इसे प्री हीट कर दिया था और ढक्कन लगा के उसके बाद मैंने इसमें पिज़्ज़ा बेस डाला और दोनों साइड में धीरे धीरे करके इसको पका लिया है। मुझे फाइव टू सेवन मिनट्स लग गए हैं। आप चाहें तो टेन मिनट्स भी लगा सकते हैं और उसके बाद ये बहुत ही अच्छे सा एक पिज़्ज़ा बेस तैयार हो जाएगा। शर्त यही है कि ये दोनों साइड से अच्छे पक जाना चाहिए और ये अंदर तक कुक हो जाना चाहिए ताकि चीज़ स्प्रेड भी अच्छे से पक जाए। अब ये लगभग तैयार हो गया है, मैं इसे निकाल कर चॉपिंग बोर्ड पे ले लूँगी। और मैं जो इस पे पिज़्ज़ा सॉस लगा रही हूँ वो भी मैंने इंस्टेंट बनाया है। इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, आप भी चाहें तो बना सकते हैं घर पे। और क्योंकि बच्चों के लिए मैंने बनाया है और घर में फैमिली के लिए बनाया है तो सब कुछ हाइजीनिक रूप से है, तो इसलिए मैंने इसे घर पे ही बना लिया था। अब इस पर मैं अच्छे से स्प्रेड कर दूँगी। आ, ये पिज़्ज़ा सॉस इसलिए भी अच्छा है कि बहुत लोग जो हैं वो नहीं चाहते कि वो पिज़्ज़ा सॉस बना के रखें या ख़रीद के लेके आए, तो वो इंस्टेंट रूप से भी घर में अपना पिज़्ज़ा सॉस बना सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। अब इस पर हम topping डालेंगे। topping मैंने बिल्कुल घर के ही सामान से बनाई है, बिल्कुल बिल्कुल घर की सब्जियों से ही बनाई है। लेकिन अगर आप इस पर ऑलिव, पनीर या और भी जो चीज़ भी आपका मन है उसकी topping करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। आ, मेरा ये पूरा रेसिपी बिल्कुल lockdownspecial है, तो इसलिए मैंने इसके ऊपर topping ज़्यादा नहीं रखी है, बिल्कुल घर की सब्जियों को ही रखा है मैंने, बिल्कुल टॉस करके मैंने इसको ही कस्टमाइज़ कर लिया है। आप चाहें तो इस पर olives डाल सकते हैं या फिर पनीर डाल सकते हैं। अब ये mozzarella cheese है, ये भी मैंने ऑप्शनल रखा है, अगर किसी को ज़्यादा चाहिए तो वो ज़्यादा भी ले सकता है, बट मैं यहाँ पे बिल्कुल ज़्यादा नहीं ले रही, बिल्कुल क्योंकि मैंने अंदर भी चीज़ रखा हुआ है, तो बिल्कुल नॉर्मल जितना ज़रूरी है मैं उतना ही डालूँगी। इसके ऊपर मुझे स्प्रिंकल करना है थोड़ा, मैंने ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स को एक साथ मिलाया हुआ था, इसको मैं स्पून से इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दूँगी। ये देखिए, अगर यहाँ पे जैसे मैंने यूज़ किया तो topping यूज़ की है और उसके साथ ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स मिला के डाला है, लेकिन मैंने आपको पहले बताया था कि अगर आप विदाउट topping भी बनाना चाहें तो भी बहुत अच्छा बनता है। बहुत बच्चे नहीं खाते हैं प्याज, टमाटर और ये सब सब्जियाँ, तो उनके लिए बहुत ही बेस्ट है कि आप इसके ऊपर सिर्फ mozzarella cheese और थोड़ा ब्लैक पेपर क्रश करके और मतलब थोड़ा सा ऑरिगेनो डाल के आप उनको दीजिए, उसको बेक करके दीजिए तो वो भी बहुत अच्छा लगता है। यहाँ मैंने अपनी पिज़्ज़ा बेस को इस तवे के अंदर वापस डाल दिया है। ये पैन मेरा पूरा अच्छे से गर्म हो जा रहा है बिकॉज़ मैंने इसको ढक के पकाया है। तो यहाँ सबसे मेन रीज़न भी है कि मुझे इसको पैन में ही बनाना था, panpizza की तरह, तो इसलिए भी मैंने इसको पैन में बनाया है। ये देखिए, ये काफ़ी अच्छे से मेल्ट हो गया है और अच्छे से कुक भी हो गया है। तो मैं इसको अब निकाल लूँगी वापस और ये मेरा दूसरा पिज़्ज़ा बेस बन रहा है। अब ये तैयार हो गया है तो मैं इसको रेडी टू सर्व कर लूँगी। इसको प्लेट में मैं निकाल लूँगी। यस, प्लेट में निकालते के साथ yes surely it's ready to attack. So subscribe करें मेरे चैनल को एंड लाइक करें मेरे वीडियो को अगर आपको पसंद आया तो। ये मैंने कट करके रखा है ताकि आप देख सकें कि अंदर की लेयर भी बहुत अच्छे से पक गई है। You can also try for today's snack in evening. So thanks for watching.